Hello students I am Roshni from enlightening yourself Students, आज हम देखते हैं topic persistence of image on the retina हमें मालू में students, image कहां बनती है? Retina पे लेकिन retina पर image कब तक रहती है? कब तक उसका persistence वहाँ पे तक हमें दिखाय देता है? वो होता है students, एक सेकेंड का सिक्स्टिन्थ सोलवा हिस्सा एक सेकेंड को आप कितने उसको 16th हिस्से में डिवाइड कर दो तब तक image वहाँ पे रहीए इसका मतलब आप 16 still images per second एक सेकेंड में 16 images rotate कर जाओगे न आप हमारी eyes के सामने तो appear as if the object is moving हमें वो कैसा लगेगा कि वो object move कर रहा है माल लिजे मैं आपको एक page दिखा रही है okay इसको समझने के लिए तो यहाँ पे क्या है माल लिजे आप यहाँ पे बना रखा है अपने एक cage पिंजरा जो आपकी बुक में भी दे रखा है यहाँ पे आपने एक पिंजरा बना दिया उसके just opposite side में आपने क्या बना दिया parrot कोई भी bird बना लो और उसको इतनी fastly rotate करो ऐसे बिलकुल fastly rotate करो आपको ऐसा लगेगा कि जैसे यह bird किस के अंदर है पिंजरे के अंदर है देखो actual में तो दोनों चीज अलग-अलग है लेकिन आपको picture में ऐसे दिखाई देगा कि bird और जो पिंजरा cage दोनों अलग-अलग नहीं दोनों एक ही चीज में दिखाई देगे क्यों कि वो image वो move होके उसके अंदर merge हो जाती है merge मतलब वो दोनों चीज एक साथ combine होके हमें लगता है वो एक ही जवे इसी तरीके से जो movie में आप देखोगे न कि अलग-अलग moment वहाँ पे show होती है moment में तो आप वहाँ पे देखो जैसे moment of soap वहाँ पे moment इतनी fast कर देते हैं जैसे 24 pictures in a second एक second के अंदर 24 pictures foot of foot show कर जाते हैं तो हमें लगता है as it appears as if they are moving वो moving करते हैं हमें show होने लग जाती है तो आपने जैसे मालों अब आपको लग रहा है कि कोई person और पहाड से कूता हुआ दिखा रहे है या एक चट से दूसरी चट के उपर दिखा दिया तो वहाँ पे students एक के बाद दूसरी तीसरी रूफ आप दिखा होगे तो persons और वो उपर से ऐसे लगएगा कि एक रूफ के बाद दूसरी रूफ को climb कर रहा है दूसरी से वो तीसरी रूफ में climb कर रहा है और एक्चल में वो अपनी जगह पे खड़ा होता है तो जैसे मैंने आपको पिंजरा और एक केज बताया ने पेरेट मान लीजिया और एक केज है तो दोनों opposite साइड में मैंने बना रखा है इस साइड में पेरेट है और इस साइड में क्या है केज है जब हम उसको फास्ट अगर अलग अलग पिचर अपने यहां पे रखती तो आप उनको फास्ट ली रोटेट करोगे 24 के 24 पिचर एक सेकेंड के अंदर तो एक के बाद दूसरा सीन हमें लगेगा कि इसने ये सीन किया उसके बाद ये किया और उसके बाद ये सीन हुआ तो वो हमें मुविंग में मुविंग में लगेगा तो इसी तरीके से मुविंग में होता है अच्छा जो ये वीजन है हमारी जो वीजन है देखने की शक्ति है बठा ये एक्ट्र में क्या होता है जैसे ही परसन ओल्ड एज में जाता है उसकी चीज़ कम होती रहती है डिक्रीज होती रहती है एज के स क्यों? मैंने आपको एक चीज़ बताई थी कि एज के साथ साथ क्या है जो सिलेरी मसल्स है वो लेंस को अज़ेस्ट करने की पावर कि अगर अबजेक्ट पास में है दूर है उसके अकॉर्डिंग लेंस को अज़ेस्ट कर देते है ठीक है? अब माल जी कोई चीज़ है जैसे यह चीज़ है यहां पे लगा लो अब मालो अबजेक्ट पास में है तो उसको कैसे रखाया कैसे है ऐसे करके इसको ऐसे अपने आप इसकी क्या अब स्टोडेंट यह जैसे मालो यह लेंस है आपका इस लेंस को क्या करेंगे? ciliary muscles, कब इसको पतला करना है, कब इसको ऐसे चोड़ा मोटा करना है, तो वो इसका shape इसका size change कर दिया ने कई बार इसको बीच में से थिक दिखा दिया कई बार इसको बीच में से thin ऐसे thin दिखा दिया, तो यह adjust इसको lens को adjust कौन कर रहे है, ciliary muscles और कैसे करते हैं इसको अजस्मेंट और एकोर्डिंग तो दा अबजेक्ट की अबजेक्ट की अबजेक्ट दूर में है या पास है और ताकि उसकी प्रॉपर इमेज कहां बंसके रेटिना पे इसलिए तो अगर हम देखते हैं तो एक परसन इजली रीड कर पाता है लेकिन नॉर्मल आई में वो इसली रीड कर पाएगा चोकि हमें मालुम है कि नियरस डिस्टंस कितना होता है लेकिन अगर वो कमफर्टेबली रीड नहीं कर पाता है ओल्ड एज में तो इसका मतलब वहां पे उसको आईज डिफेक्ट है तो आईज डिफेक्ट फारसाइटनस जिसको हम बोलते है हाइपर मैट्रोपिया यहां पे यह कटा हुआ है हाइपर मैट्रोपिया अगर कोई परसन दूर का देख पता है लेकिन पास का नहीं दिख रहा तो हाइपर मैट्रोपिया अगर पास का दिख रहा है, दूर का नहीं पाते हैं, तो उसको हम बोलते हैं, मायोपिया, यहाँ पे M-Y-O-P-E-I-A, यह मायोपिया होना चाहिए, फार साइटनेस और मायोपिया होना, तो स्ट्वेंट्स इस तरीके से, अब देखो, यह मैंने डिफेक्ट का, मैं पहले ही ब मोलते हैं, मायोपिया, तो वहाँ पे भी उसको लेंज प्रॉपर चाहिए, अगर मैंने एक और डिफेक्ट बताया था, केटरेक्ट, केटरेक्ट कौन सा डिफेक्ट हो गया, जिसमें आई लेंज क्या हो जाता है, क्लावडी, मिल्की, फोगी, तो वहाँ पे क्या हो जाता ह कि वहाँ पे आर्टिफिशल लेंज डाला जाता है, आँक के अंदर, आबे हम देखो, स्टुएंट्स, आइस की केर कैसे करनी चाहिए, हम सबको पता है, लेकिन ये बहुत इंपोर्टेंट है, लेकिन फिर भी हम लोग देखा है, को स्टुएंट्स का उपर केर नहीं करते, तो सबसे फर्स्ट पॉइंट देखो बेटा, हमारी आइस का हमें regular check-up कराना चाहिए, दूसरा, specs, चेश्मा पहनी चाहिए, अगर हमें लगता है कि eyesight weak है तो, अगर डॉक्टर ने बता रखे है तो वो पहना चाहिए चेश्मा, always study on watching TV in insufficient light, अगर आप TV देख रहे हो, study कर रहे हो, वहाँ पे proper light, जितनी light होनी चाहिए, वो नहीं है, dim light है, तो तब भी हमारी आँखे क्या हो जाती है, strengths कमजोर होती है, और उसकी वज़े से क्या होगा, strain, जो हमारी ciliary muscles है, उनके उपर strain, मतलब stress पड़ेगा, और दूसरा क आँगा, उसे हमारी eyes में stress पड़ेगा, तो यहाँ पर क्या होनी लग जाता है, headache, और यह चीज़ यहाँ से भी pain होना शुरू हो जाता है, students, यहाँ से, next, देखो, sharp source of light, कभी भी हमें बहुत तेज light, जैसे sun है, और आप यह कहते हो, चंदर ग्रहन है, चीक है, lunar eclipse, solar eclipse, इनको भी नहीं देखना चीए, directly, यह हमारी eyes को क्या कर रहती है, damage, अच्छा, if dust enter into the eye, one should not rub, कही बार देखाने है, आँखों में दूल चले आती थे, हम उसको ऐसे सरब करने लग जाते है, no, rub नहीं करना, उसको आप क्या करोगे, पानी से wash करो, ठीक है, then maintain a normal distance while reading or watching TV, normal distance maintain करो, यह distance कितना रखना है students, इस study और मेरी eyes के बिच में 25 cm, अगर इससे कम distance हुआ, तो हमारी eyes के ओपर, ciliary muscles पे stress होगा, और उसके कारण हमारी eyes कोए, defect हो सकता है, I hope यह clear हो गया होगा आपको अच्छी तरीके से, next देखो students, next is, take balance diet, तो सबसे ज़्यादा जरूरी है, balance diet बहुत ज nutrients की कमी, अगर vitamin A की कमी होजाती है strengths, कौन सी? vitamin A, तब भी हमें disease हो जाता है, night blindness, जिसके वज़े से हमें रात के वक्त दिखाई ने रहता है, okay, अब एक laser light, अगर जो 30 light उतने laser light, वो भी कभी भी अपने आँखों पे सीधा नहीं डालनी चीए, क्यों? क्योंकि वो हमारे retina को damage कर सकती है, so ये कुछ important points होगे, अगर इनको आप ध्यान रखोगे, तो eyesight कभी भी कमजोर, नहीं होगी strengths, so इन सब चीज़ का take care of the eyes, eyes को take करना बहुत जुरूरी है, और आप ये खुद activity करके देख सकते हो, कि आप एक side में, जैसे मैंने parrot का बता है, और दुसरे side में आप case बना के, और उसके उपर क्या है, जैसी ये गत्ता है, गत्ते के उपर आपने दोनों चीज़ बना ली, इस side और एक दुसरी back side में, बनाने के बाद इसको आप किसी धागे से ऐसे पकड़ लो, और इसको बिलकुल fast rotate करो, बहुत fast, और आप देखना इसमें आपको कैसे लगत है, दोनों चीज़ एक जैसी लग, आपको लगेगा कि ये चीज़ उसके अंदर है, दोनों अलगनी नजर आएंगे, तो इसको हम बोलते है, persistence, तो हमारे आइस पे कितनी दिर तक इमेज रहती है, one-sixteenth of a second, so I hope ये आपको clearly समझ आ गया होगा, so thank you, strengths, for watching my videos. और, sorry, एक आज का question तो रहे गया मेरा पूश्य विना, जो बहुत important था, तो सबसे पहले मुझे बताओ, strengths, कि जब टीवी बगरा देखते हैं, ये सब हमारे eyesight कमजोर हो जाती है, okay, so हमें eyes में proper nutrients लेने चाहिए, ice के लिए हमें अच्छे nutrients खाने चाहिए, तो कौन सी vitamin हमारी eyes के लिए ज़्याद़ जरूरी है, so which vitamin is essential for our eyes, which vitamin is essential? for eyes, okay, so eyes के लिए कौन सी vitamin जरूरी है, you have to give your answer in my comment box, so thank you strengths for watching my videos, okay, एक चीज और भी रहेगी strengths, मैंने thank you thank you बोल दिया, लेकिन कोई बात नी, आपको बताना जरूरी है, सबसे पहले सुनो ध्यान से यहां पर, जो हमारे eyes अने, जो main point अब बताना भूल गई, देखो, eyes जैसे आपने देखा है, घर से बाहर जा रहे हो आप, या बाहर से, आप पिच्चर हो, आपने मालों बहुत बाहर है, धूप है बिल्कुल, आप जब अंदर की side आते हो, तब आपको एक minute के लिए, एक second के लिए, कुछ दिखाई नहीं देता, एक दो second के लिए, फिर आपको धीरे धीरे दिखना, सब कुछ easy हो जाता है, ऐसे ही, जब अंदर से एकदम, हम लोग, कभी भी यह चीज होती है, आप बाहर जाते हो, तब भी कुछ होता है, आइस के अंदर, तो हम बताती हो, क्या है, सुनो ध्यान से, हमारा जो अंदर pupil, आप pupil सब को पता चल गया है, ठीक है, आपको यहाँ पे pupil का, जो center में black hole है, ठीक है, उसको बोलते है pupil, अब pupil का size, बड़ा और छोटा होता रहता है, इसको बड़ा और छोटा कोन कर रहा है size, आइरिस कर रहा है, आइरिस इसका size, देखो, जब हम दूप में जाते हैं, तो ज़्यादा light होती है, तो हमें amount of light regulate कोन कर रहा है, आइरिस कर रहा है, तो आईरिस क्या करता है, प्यूपल का साइज थोड़ा सा श्रिंक, छोटा कर देता है, ताकि ज़्यादा लाइट ना जाए, जितने लाइट की जुरूत होती है, क्योंकि लाइट तेज है बाहर, तो प्यूपल का साइज क्या कर देता है, श्रिंक, अब वहाँ पे बाहर, प हम अंदर आएंगे, तो प्यूपिल का साइज, आईरिस क्या करेगा, उस प्यूपिल के साइज को थोड़ा सा बढ़ा करवाएगा, ताकि प्यूपिल का साइज क्या होगा वहाँ पे, बढ़ेगा, तो एक दो सेकेंड लगेगी, क्योंकि अंदर लाइट क्या है, डिम है, डिम लाइट है, तो प्यूपिल का साइज थोड़ा बढ़ा होने में एक फ्यू सेकेंड लग जाते हैं, और जैसे प्यूपिल का साइज प्रॉपर हो गया, जितनी लाइट है, dim light है तो थोड़ा साइज ज़्यादा बढ़ा दिया ताकि अब proper light हमारी eyes में चले जाए और हम हर चीज़ को clearly देख सके तो जैसे ही फिर size तो size छोटी से बढ़ा होने में fuse second लगते हैं तब हमें वो चीज clearly दिख पाती है तो इसलिए कभी भी इस चीज़ को यादगा अब माल लो हम अंदर है अंदर pupil का size बढ़ा है अब जैसे हम बाहर जाएंगे न स्टूरेंट्स तो क्या होगा वापिस तेज light होगी तो वापिस क्या करेगा iris regulate and control the amount of light entering the entering the pupil pupil के अंदर जो जितनी amount of light जा रही है उसको regulate करेगा iris तो फिर बाहर जैसे ही जाएंगे तो बाहर तेज light होगी वापिस pupil का size श्रिंक होगा और इस तरीके से जैसे अंदर आएंगे dim light में आएंगे तो pupil का size बढ़ेगा तो few seconds लगेगी अंदर से बाहर जाएंगे तब तो बाहर उजला है तो automatically हमें clearly दिखी रहा है क्योंकि dark light है तो pupil का size चोटा होगी और कोई फरक नहीं पड़ेगा लेकिन बाहर से अंदर आते हैं तो बाहर light ज़्यादा थी अंदर कम light है तो उसलिए क्या करेंगे थोड़ा सा pupil का size चोटा होगी अच्छा एक और important चीज़ जो मैं आपको बताना बोलगी वो सुनो हम एक eyes, एक eyes से भी देख पाते हैं लेकिन दो eyes क्यों है क्योंकि broader view दो eyes से ज़्यादा degree का angle बन जाएगा देखो अगर एक eyes कोगा तो आप देखना अपना एक eyes close करके कितने degree का angle बना रहे है और जब दो eyes होगी ने मिटा तो ज़्यादा proper हमें ज़्यादा degree का angle बनेगा और हम clearly ज़्यादा दूर तक easily देख सकते हैं अच्छा दूसरी, दो eyes का एक और भी use है मैं बताती हूँ क्योंकि दोनों eyes से जो image बनती है जो मालो एक इस size में image बनी रेटिना पे की size में image बनी दोनों images को electrical signals के दुआरा optic nerve, message कहां लेके जारी है brain में तो दोनों images को जब brain में है तो उसमें proper distance और proper उसकी image ज़्यादा अच्छी तरीके से brain उसको interpret कर पाता है उसको ज़्यादा अच्छी तरीके से हमें उसको image दे पाता है और अच्छी तरीके से हमें clearly उसका proper distance भी इसलिए अगर माल लो आपको यहाँ पे apple रखा हुआ है और apple उठाना है तो आपका सीधा हाथ apple पर ही जाएगा ऐसा नहीं कि आप यहाँ पे हाथ मार रहे हो अप यहाँ पे हाथ मार रहे हो यहाँ पे आ रहे हो proper distance भी आपको बता देता है ice हमें केवल यह भी नहीं दिखाती कि कहा है दोनों ice की जो image दो ice है तो proper उसका distance भी आप में pencil नहीं आप pencil ऐसे रखो रखने के बाद उस pencil को जैसे suppose to end यह pencil है मैं आपको दिखा रहे हो अब यह मेरे पास pencil है नहीं तो मैं यह दिखा रहे हो suppose यह pencil है इस pencil की note को आप touch करोगे लेकिन आप अपनी एक eyes बंद करके फिर इसको आप ऐसे करके touch करो तो आपको ऐसे लगेगा आप ऐसे ऐसे हाथ लगा रहे हूँ आपको exact नहीं पता चलेगा लेकिन दोनों आखी खोल कर आप ऐसे हाथ लगाओगे तो direct pencil की lid जो pencil की lid होगे आप direct उसी के ऊपर हाथ लगा पाओगे मैं आपको दिखाती हूँ यह देखो स्ट्रेंट्स यहाँ पर तो मैं इसको थोड़ा सा हाँ अब यहाँ पर देखो अब मैंने आपको यह दिखा रुखा यहाँ पर यह क्या है स्ट्रेंट्स यह एक pen है pen की यह जो निय बेबल को उपर वाली pointer आप एक आईस बन करके इसको रख कर और आप इसको टच करो आप साइड में यहाँ उंगली होजएगी कभी यहाँ उंगली होजएगी आप प्रॉपर इसके उपर उंगली नहीं रख पाऊगे क्यों? क्योंकि प्रॉपर आपको डिस्टन्स आपकी आईस से और अच्छी इमेज हमें शो कर देता है और हम इसीली उस चीज़ को क्लियरली और उसका डिस्टन्स कभी भी हम ऐसे हाथ में मारते हैं अलग अलग जगार पे जो चीज़ जहाँ होगी हम वहीं से उसको उठाया और ऐसे रख लेती है समझ आ गया तो आप यह चेक कर सकते हो तो इसलिए हमारी दोनों आईस से ब्रॉडर भी भी बनता है और एप्रोपियर डिस्टन्स भी हमें ब्रेइन उस को इंटरप्रेट करके प्रॉपर बताता है तो यह चीज़ आपको क्लियर होगी होगी आप इसको अच्छी तरीके से देखके और एक्सपेरिमेंट खुद करके देखा करो तो आपको इसलिए पता चलेगी कि एक आईस से बन करने के बाद आपको कितने तक्का दिख रहा है कितने दोनों खोलने के बाद आपको कितना ज़्यादा दिख रहा है ठीक है। So, I hope it is clear. So, thank you students for watching my videos.